मौसम से जुड़ी ताजा अपडेट, देश भर के इन राज्यों में होगी बारिश और बर्फबारी। एक ताजा पश्चिमी विक्षोभ जो कि 17 फरवरी को उत्तर भारत में दस्तक देगा, जिसके प्रभाव से एक बार फिर से उत्तर भारत से लेकर के मैदानी इलाकों तक बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। आज 16 फरवरी को उत्तर भारत में पहाड़ी इलाकों में हल्की बर्फबारी, कहीं-कहीं पर बूंदाबांदी देखने को मिल सकती है। 18 और 19 फरवरी के दौरान जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, हिमाचल प्रदेश में 19 फरवरी को उत्तराखंड में हल्की से मध्यम बारिश और बर्फबारी के साथ एक या दो स्थानों पर भारी बर्फबारी की भी संभावना है। 17 फरवरी को उत्तर भारत में आंशिक रूप से बादल छाए रहने के साथ ही देर रात से ऊंची चोटियों में हल्की बर्फबारी और बारिश शुरू हो जाएगी। 18 फरवरी को उत्तर, उत्तर पश्चिमी, मध्य और दक्षिणी कश्मीर के अलग-अलग ऊंचे इलाकों में भारी बर्फबारी के साथ अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश और बर्फबारी की संभावना है। 19 और 20 फरवरी को भी कुपवाड़ा, बारामूला, बारीपोरा, गांदरबल, शोपियां और कुलगांव जिले के मध्य और ऊंचे इलाकों में भारी बर्फबारी की संभावना है। मैदानी और निचले इलाकों में हल्की से मध्यम बारिश भी हो सकती है। ताजा पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होगा, जिसके प्रभाव से राजस्थान राज्य में भी बदलेगा मौसम का मिजाज। 17 फरवरी से पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने जा रहा, जो कि प्रदेश के मौसम को प्रभावित करेगा। इसके कारण 19 और 20 फरवरी को जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, अजमेर इन संभागों के जिलों में कहीं-कहीं पर बारिश भी हो सकती है। बारिश के कारण तापमान में गिरावट होगी और लोगों को सर्दी का एहसास होगा। 18 से 20 फरवरी के दौरान पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली एनसीआर, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश के अधिकांश इलाकों में हल्की से मध्यम बारिश 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने के साथ ही कुछ स्थानों पर ओलावृष्टि भी हो सकती है। बारिश की तीव्रता कुछ स्थानों पर हल्की तो कहीं-कहीं पर तेज भी देखने को मिल सकती है। 16 और 17 फरवरी को बिहार और ओडिशा के अलग-अलग हिस्सों में सुबह के समय घना कोहरा छाए रहने की भी संभावना है। 16 फरवरी को पूर्वी उत्तर प्रदेश और झारखंड में भी अलग-अलग स्थानों पर कोहरा छाया रहेगा। अगले दो दिनों के दौरान उत्तर पश्चिमी भारत में न्यूनतम तापमान में कोई महत्वपूर्ण बदलाव की संभावना नहीं। उसके बाद 2 से 3 डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी होगी। मौसम से जुड़ी यह जानकारी सही और सटीक लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।